हेलो दोस्तों, नमस्कार, सलाम, गुड मॉर्निंग। दोस्तों, आज ELEKTRA और SUPERIA के inverter SERIES में जो एरर आता है उसके बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों देख सकते हैं ये Carrier माइडिया का inverter AC का एरर कोड है और यहाँ पे दो मॉडल है, एक ELEKTRA है, एक SUPERIA है। तो देख सकते हैं ई ज़ीरो आएगा तो EEPROM error है। EEPROM error में मैंने बताया है कि IGBT प्रॉब्लम होगा, पीसीबी अपडेटिंग प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें जो है एलईडी रहता है, डिस्प्ले जो है वो वन टाइम ब्लिंकिंग करेगा। E1 तो आपको बता चुके हैं कि ये कम्युनिकेशन एरर है। Carrier की लगभग सारे मॉडल में जितने भी आते हैं ये E1 जो है कम्युनिकेशन एरर है। E2 जो है Zero Crossing डिटेक्टर है। इसमें क्या होता है कि आउटडोर कंडेंसर में तीन मिनट तक लाइट नहीं जाता है तो ये E2 दे देता है। इस मॉडल में अलग अलग मॉडल में अलग अलग प्रकार के रहता है। E3 होता है fan speed out of control रहता है। इसमें आपको ध्यान देना है कि fan speed out of control में तो ब्लोअर गया होगा या तो पीसीबी का जैक हिल गया होगा, ये सब प्रॉब्लम होगा। E3 में आपको बता दिए Fan speed Zero Crossing हो गया, E3 में हो गया fan speed out of control. E4 में होगा indoor room temperature T1 open circuit short circuit. E4 में जो होगा ये दो मॉडल में तो ओपन होगा और short circuit होगा और डिस्प्ले जो है छः बार ब्लिंक करेगा। बहुत सारे में आपको एरर नहीं आएगा लेकिन डिस्प्ले ब्लिंकिंग करता रहता है तो आप पगला जाते हैं कि उसमें करना क्या होता है। तो दोस्तों ध्यान से देखना है, इसमें जो भी है मैंने बता रहा हूँ पूरा फुल डिस्प्ले है। डिस्प्ले में जो एरर आएगा वो, और अगर नहीं भी आ रहा तो ब्लिंकिंग को आपको ध्यान देना है। E5 में evaporator coil temperature sensor T2 open, open होगा, short circuit होगा या चूहा वायर काट दिया होगा। इसी तो आप जानते हैं कि सेवन टाइम ब्लिंकिंग करेगा और Refrigerant लीकेज होगा। दोस्तों आपको बता दें कि जिसमें भी डिस्प्ले में नहीं है, हाइट डिस्प्ले है, उसमें भी ये एरर काम कर जाएगा। उसमें आपको ब्लिंकिंग पे ध्यान देना है कि वो जो टाइमर बटन है या एलईडी बटन है कितनी बार ब्लिंक कर रहा है, एक बार, दो बार, तीन बार, यहाँ लास्ट सात बार है। तो देखना है जैसे सात बार में यहाँ पर गैस लीकेज है तो अब यहाँ पे चलिए F1 में आ जाइए। तो outdoor temperature sensor T4 open circuit short circuit या किसी तरीके से कटा होगा। F2 देख रहे हैं condenser coil temperature sensor T3 is open circuit short circuit या तो फिर चूहा तार काट दिया होगा या किसी भी कारण से खराब होगा। F3 में देख रहे हैं condenser discharge temperature sensor T5 is open circuit short circuit या फिर किसी भी कारण से खराब हो गया होगा। F4 में देख रहे हैं फाइव टाइम ब्लिंक्स करेगा outdoor EEPROM parameter error. तो इसमें आउटडोर की पीसीबी को देखना है और यहाँ जो E0 में था वहाँ पे Indoor की पीसीबी को देखना है।
P1 है जो overload voltage and low voltage protection. P1 जो आता है ये वोल्टेज की वजह से आता है, इसमें Over voltage होगा, हाई वोल्टेज होगा, लो वोल्टेज होगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, स्टेबलाइजर लगा के देखना है और स्टेबलाइजर हटा के देखना है। ये सारे एरर जिसमें हाई डिस्प्ले है उसके लिए है। अब यहाँ पे देख लीजिए P2 है, P2 temperature protection compressor top है, P4 है inverter compressor drive error. P4 में क्या होता है, कंडें-, हाई कंडेंसिंग के कारण P4 आता है। तो P4 में बहुत जगह आपने देखा होगा कि सब कुछ चेंज करने के बाद भी आपको सही डिसीजन नहीं मिला है। तो इसमें लास्टली आउटडोर पीसीबी चेक करना है, पहले आपको इनपुट वोल्टेज चेक करना है, आउटपुट वोल्टेज चेक करना है, फिर आउटडोर कंडेंसर में आउटडोर पीसीबी में कितना वोल्टेज चेक करना है, फिर अर्थ और न्यूट्रल से चेक करना है कि 5 वोल्ट है कि नहीं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आ-, आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें।